अरे घासरी रोटी ही जदवन बिलावड़ो ले भाग्यो, नानो सो अमर्यो चिख पड़यो, राणा रो सोयो दुख जाग्यो। हूँ लड़्यो घणो हूँ सयो घणो, मेवाड़ी मान बचावण ने, महे पास नहीं राखी रण में, वैर्यारो खून बहावण ने। पण याद करूं Haldighati, नैणा में रगद उतर आवे। सुख दुख रो साथी चेतकड़ो, सूती सी हुक जगा जावे। पण आज बिलख तो देखूं हूँ जद राज कंवर ने रोटी ने, तो छात्र धर्म ने भूलूं हूँ भूलूं हूँ हिंदवाणी चोटी ने। अब राणा Pratap अमर सिंह को एक घास की रोटी के लिए जब बिलखते हुए देखते हैं तो एक पिता का हृदय तड़प उठता है और उनके मन में क्या भाव पैदा होते हैं, यहाँ पर कवि किस प्रकार से उसका वर्णन करता है, आगे देखिए। मेला में छप्पन भोग जका मनवार बिना करता कोनी, सोनारी थाल्या बिना जका भोजन करता कदी कोनी। ए हाय जका करता पगल्या फूलारी कवली से जा पर, वे आज रुले भूखा तिरशा हिंदवाणी सूरज राटाबर। और जब इस प्रकार के विचार राणा Pratap के मन के अंदर पैदा होते हैं, उसके बाद कवि क्या लिखता है। आ सोच हुई दो टूक तड़क राणा री भीम बजर छाती, आख्या में आंसू भर बोल्यो हूँ लिखस्यूं Akabar ने पाती। और जब राणा Pratap के मन के अंदर Akabar के सामने अपना प्रस्ताव भेजने के विचार आ जाते हैं, उस समय वो भाव जो मन में उनके क्या पैदा होते हैं, देखिए आगे। पण लिखूं किया जद देखे है आडावल ऊंचो हियो लियो, Chhitod खड़्यो है मगरा में विकराल भूत सी लिया छियो। मैं झुकूं किया है आन मने कुल राके सरिया बानारी, मैं बुझूं कया है शेष लपट आजादी रे परवानारी। पण फेर अमर री सुन सुसकया राणा रो हिवड़ो भर आयो।
मैं मानू हूँ दिल्ली सतने सम्राट सने सो केवायो, मैं मानू हूँ दिल्ली तने सम्राट सने सो केवायो। और आगे कवि लिखता है कि राणा प्रताप ने जब पत्र के माध्यम से ये संदेशा अकबर के दरबार में पहुंचाया तो संदेश रूपी उस पत्र को पढ़ करके अकबर की आंखों को भी विश्वास नहीं हुआ। उसके विषय में क्या लिखा हुआ है? राणा रो कागद बाँच ही अकबर रो सपनो सो साचो, पण नैण करया विश्वास नहीं जद बाँच बाँच ने फिर बाँचो, पण नैण करया विश्वास नहीं जद बाँच बाँच ने फिर बाँचो। अकबर उस पत्र को बार बार पढ़ रहा है, लेकिन उसका मन मानने को तैयार नहीं है, उसका दिल इसकी स्वीकृति नहीं देता है, उसकी आंखों पर उसको भरोसा नहीं हो रहा है। तो वो पत्र को बार बार पढ़ता है। बार बार पढ़ने के बाद में अकबर के मन में न जाने कितने ही प्रकार के विचार पैदा होते हैं और अकबर इसके बारे में क्या सोचता है वो कवि आगे क्या लिखता है, देखिए। के आज हिमालो पिघल गयो, के आज हुओ सूरज शीतल, के आज शेष रो सिर डोल्यो, आ सोच हुओ सम्राट विकल। बस दूत इशारो पाभाजो, पीथल ने तुरत बुलावण ने, किरणारो पीथल आपू गयो, अकबर रो भरम मिटावण ने। तो जैसे ही अकबर ने दुनिया भर का विचार करने के बाद में उसके मन को जब ये दिलासा हो गई कि नहीं ये तो राणा का ही कागद है और उसने अधीनता स्वीकार कर ली है, तो उनके दरबार में जो पृथ्वीराज कवि थे उनको उन्होंने बुलावा भेज दिया ये जताने के लिए कि देखो आज पूरे हिंदुस्तान पर मेरे साम्राज्य की स्थापना हो गई है। और अकबर का ये भ्रम मिटाने के लिए पीथल भी वहाँ उपस्थित हो जाता है। कवि पृथ्वीराज के विषय में कन्हैयालाल सेठिया क्या लिखते हैं वो इन पंक्तियों में दिखाया गया है। वो वीर बांकुड़े पीथल ने रजपूती गौरव भारी हो, वो छात्र धर्म रो नेमी हो, राणा रो प्रेम पुजारी हो। बैर्यारो मन रो काटो हो, बीकाणे रो पूत खरारो हो, राठौड़ रणा में रातो हो, बस सागी देज दुधारो हो। आ बात पात स्या जाने हो, घावा पर लूण लगावण ने, पीथल ने तुरत बुलायो हो, राणा री हार बंचावण ने।
Akabar अच्छी तरह से जानता था कि पीथल जो है इस बात को कभी स्वीकार नहीं करेगा, क्योंकि वो हमेशा राणा प्रताप के विषय में उनके दरबार में बहुत बड़ी-बड़ी बातें किया करता था और उसका भ्रम मिटाने के लिए और उसके जख्मों पर नमक लगाने के लिए Akabar ने पीथल को बुलाया था। अब पीथल को दरबार में बुलाने के बाद में Akabar किस प्रकार से उसको अपनी खरी खोटी सुनाता है, पंक्तियों में कवि क्या लिखता है। मैं बांध लियो है पीथल सुन पिंजरे में जंगली शेर पकड़, ओ देख हाथ रो कागद है तू देखी फिर स्यूं क्या अकड़। मर डूब चुलू भर पानी में बस झूठा गाल बजावे हो, पन टूट गयो बिन राणा रो तू भाट बण्यो बिदड़ावे हो। मैं आज पात स्या धरती रो मेवाड़ी पाग पगा में है, अबे बता मने किन रजवट रे रजपूती खून रगा में है। जब पीथल पत्र को अपने हाथ में लेता है तब क्या स्थिति बनती है। जद पीथल कागद ले देखी राणा री सागी सेनानी, नीचे सू धरती खिसक गई आख्या में भर आयो पानी। पण फेर कहीं तत्काल संभल आ बात सफाई झूठी है, राणा री पाग सदा ऊंची राणा री आन अटूटी है। जो हुक्म होए तो लिख पूछूं राणा ने कागद रे खातिर। पीथल की ये बात स्वीकार करते हुए Akabar फिर उसको इजाजत देता है। ले पूछ भलाई पीथल तू आ बात सही बोल्यो Akabar, ले पूछ भलाई पीथल तू आ बात सही बोल्यो Akabar. और Akabar की इजाजत पाने के बाद में पीथल किस प्रकार से अपने भावों को अपने कलम के माध्यम से राणा तक पहुंचाता है, वो इस कविता की जान है। महे आज सुनी है ना हरिया स्याला रे साथे सोवेला, महे आज सुनी है सूरजड़ो बादल री ओटा खोवेला। महे आज सुनी है चातकड़ो धरती रो पानी पीवेला, महे आज सुनी है हाथीड़ो कूकर री जूणा जीवेला। महे आज सुनी है थका कसम अब रांड हुवेला रजपूती, महे आज सुनी है म्याना में Talvar रवेला अब सूती।
तो मारो हिवड़ो कापे है मूछारी मोड़ मरोड़ गई। पीथल राणा ने लिख भेजो आ बात कठा तक गिना सही। पीथल का पत्र राणा के हाथ पहुंचता है, उसके बाद में राणा क्या हुंकार भरते हैं वो अगले पंक्तियों के अंदर। पीथल रा आखर पड़ता ही राणा री आंख्या लाल हुई। धिक्कार मने है कायर है नाहर री एक दकाल हुई। हूँ भूख मरूं हूँ प्यास मरूं मेवाड़ धरा आजाद रहे। हूँ घोर उजाड़ा में भटकूं पण मन में मारी याद रहे। हूँ रजपूतन रो जायो रजपूती कर्ज चुकाऊंला। औसीस पड़े पण पाग नहीं दिल्ली रो मान झुकाऊंला। पीथल के खिमता बादल री जो रोके सूर उगाली नहीं। सिंहारी हाकल सह लेवे वा कूख मिली कदशाली नहीं। धरती रो पानी पीवे ईसी चातक री चोंच बणी कौनी। कुकर री जूणा जीवेलो आ बात कदा सुनी कोनी। आ हाथा में तलवार थका कुण रांड केवे है रजपूती। म्याना रे बदले बैर्यारी छात्या में रेवेली सूती। मेवाड़ धधक तो अंगारो आंख्या में चम चम चमकेलो। मेवाड़ धधक तो अंगारो आंख्या में चम चम चमकेलो। कड़खेरी उठती ताना पर पग पग खांडो ओ खड़केलो। राखो थे मूछा ऐठ्योली लोहीरी नदी बहा दूंला। हूँ अथक लड़ूंला Akabar सु उजड़्यो मेवाड़ बसा दूंला। जद राणा रो संदेश गयो पीथल री छाती दूणी। हिंदवाणी सूरज चमके है Akabar री दुनिया सुनी। हिंदवाणी सूरज चमके है Akabar री दुनिया सुनी। जय हिंद।